So hello everyone, welcome back to our channel. तो this is Saturn Capital. So चलिए इस सेक्शन में हम बात करेंगे कल के लिए कौन से बेहतरीन stocks हैं जिसमें पोजीशन बना सकते हैं, और आज हमने ग्रुप में जो stocks दिया था उसका कैसा परफॉर्मेंस रहा एंड 14 फरवरी को जो हमने आपको stocks दिया था उसका कैसा परफॉर्मेंस रहा उसके बारे में हम बात करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, ये वीडियो एक एजुकेशनल पर्पस के लिए, मोटो है आपको सिखाना। सो ये वो stocks हैं जो हमने आपको दिए थे। ग्रैंडवर्स 14 को दिया था, ग्रैंडवर्स, L and T housing finance आज और ग्रुप में दिया था हमने मणिपुरम फाइनेंस, और आज अपोलो हॉस्पिटल में हमने प्रॉफिट बुक किया जो कि 5400 का प्रॉफिट था, वो हमने बुक किया 5400 का, जहां पे 5.6% का हमें प्रॉफिट हुआ। कितने दिनों में हमने इसको परचेज किया था? 9 फरवरी को, लगभग 6 से 7 दिनों में 5% का प्रॉफिट। एंड 14 फरवरी को हमारा एक स्टॉप लॉस भी हिट हुआ था टेक महिंद्रा में 1290, जहां पे हमने लॉस किया, लॉस बुक किया 5500। सो जब तक आप लॉस बुक करना नहीं सीखेंगे आप इस मार्केट में प्रॉफिटेबल नहीं हो पाएंगे। कैपिटल बचाना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आइए देखते हैं ग्राफ पे सब कैसा परफॉर्मेंस है। मैं आपको इस वीडियो में एक लर्निंग देना चाहता हूं जो कि है मैकडॉवल से रिलेटेड। सो यहां देखो मैकडॉवल को हमने बनाया था 12 फरवरी को पोजीशन। सो 12 फरवरी को हमने 1101 पे पोजीशन बनाया था और 1055 हमने स्टॉप लॉस रखा था। इस समय मार्केट गिर भी रहा था तो हमारा था कि 1055 होगा, 46 का हमारा रिस्क एंड रिस्क होगा एक शेयर पे, तो मैक्सिमम 130 क्वांटिटी एंड 5980 का मैक्सिमम लॉस, जो हमारा मैक्सिमम लॉस डिसाइडेड था। सो आइए देखते हैं ग्राफ पे मैकडॉवल का परफॉर्मेंस कैसा रहा। सो ये रहा हमारे पास ग्राफ एंड यहां जाते हैं हम मैकडॉवल पे। सो 12 फरवरी को हमने पोजीशन बनाया था। सो 12 जब फरवरी को हमने पोजीशन बनाया था, हम यहाँ डे बेसिस पे देखते हैं या 4 आवर के बेसिस पे देखते हैं। सो देखो यहां हो गया 12 फरवरी नौ बज के पंद्रह मिनट पे हमने 1101 पे बनाया था, 1119 गया। फिर 15 फरवरी को आ, ये हो गया 12, यस 12 फरवरी को। 13 फरवरी को क्या होता है, 13 फरवरी को मार्केट खुलता है और सीधा बॉटम लगता है 1075 का, जहां पे हमारा ऑलरेडी ढाई से 3000 का नुकसान दिखाता है। लेकिन हम मार्केट में टिके रहे, क्यों? क्योंकि हमारा मैक्सिमम लॉस डिसाइडेड था। हम, हम ये मान चुके थे अगर लॉस होगा तो 5900 का लॉस होगा, इससे ज्यादा लॉस नहीं हो सकता। तो हम निश्चिंत होकर मार्केट में बैठे थे कि चलो ठीक है, हम ये लॉस सह लेंगे, क्योंकि हमने अपनी एनालिसिस की थी और हमने उसी अकॉर्डिंग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। बहुत सारे लोगों का कॉल आया कि उन्होंने डर के मारे वहां पे लॉस कट कर दिया और वो मार्केट से निकल गए। क्यों? क्योंकि उनका लॉस डिफाइन नहीं था। उनको लग रहा था कि अब हमारा पोर्टफोलियो 10 से 20% माइनस चला जाएगा क्योंकि मार्केट गिर रहा है। लेकिन हमारा रिस्क डिफाइन था कि अगर हम ज्यादा से ज्यादा लॉस करेंगे तो हम अपने पाँच हज़ार से ज़्यादा लॉस नहीं करेंगे, जो कि पोर्टफोलियो का कितना परसेंट था, फोर परसेंट, यानी फोर पॉइंट टू परसेंट से ज़्यादा हम रिस्क नहीं, नहीं, नहीं हो सकता, इससे ज़्यादा लॉस नहीं हो सकता। फिर मार्केट ने क्या किया, अगले दिन देखो मार्केट बढ़ता गया बढ़ता गया और आज वन वन फोर एट जाके टच किया, हाई टच किया, जहां पे हमारा टारगेट वन ऑलरेडी अचीव हो गया। हम छह हजार एक सौ दस रुपए की प्रॉफिट में हैं अभी और इस पोजीशन को हम ट्रेल करें और हमारा इन्वेस्टमेंट अभी वन इस टू वन पे आ गया। टारगेट वन जैसे ही अचीव हो गया, हमारा स्टॉप लॉस हमारा एंट्री पॉइंट पे आ जाता है, यानी ग्यारह सौ एक पे हमारा स्टॉप लॉस आ गया, जहां पे हमारा इन्वेस्टमेंट सेफ हो गया। अब जैसे ही टारगेट टू जाएगा, हमारा target one already stop loss trail हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ी लर्निंग है। हम ये क्यों कर पाए, क्योंकि हमारा मैक्सिमम लॉस डिसाइड था। सो, अगर आपके पास जो भी कैपिटल है, अगर आपके पास एक लाख का कैपिटल है, डेढ़ लाख का कैपिटल है, तो आप एक लाख के ऊपर टेन परसेंट आप मैक्सिमम रिस्क लेके चलो कि दस हजार से ज्यादा नहीं खोना है और एक STOCKS पे एक हजार से ज्यादा नहीं खोना है। तो मैक्सिमम स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में दस होने चाहिए। अगर आपका पोर्टफोलियो फाइव लाख रुपीस का है तो आपका जो मैक्सिमम रिस्क होना चाहिए वो लगभग दो हजार रुपए का होना चाहिए। दस परसेंट यानी पचास हजार और दो हजार एक STOCKS पे दो से ढाई हजार, तो आपके पोर्टफोलियो में लगभग पच्चीस STOCKS होने चाहिए, जहां पे हर एक स्टॉक पे दो हजार से ज्यादा आपको नहीं खोना है। और अगर आपका पोर्टफोलियो दस लाख से ऊपर का है, दस लाख है, तो आपका एक स्टॉक पे पांच से छह हजार का लॉस, मैक्सिमम लॉस होना चाहिए। इससे ज्यादा आप नहीं खो सकते हैं, उस हिसाब से आपको क्वांटिटी मैनेज करनी है। सो ये रहा आज की लर्निंग। सो होप आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं मैक्सिमम लॉस लेके चलोगे, डिसाइड होगा कि इससे ज्यादा हम नहीं खो सकते, तो आप मार्केट में बिना डरे पोजीशन बना सकते हो। सो चलिए बात कर लेते हैं कल के लिए कौन से बेहतरीन STOCKS होंगे जिसमें हम पोजीशन बना सकते हैं। सो आ जाते हैं अपने एंजल के डीमैट अकाउंट पे और ऐसी जगह से STOCKS निकालना है जहां पे बड़े प्लेयर्स पोजीशन बना रहे हो, जहां पे हमें पता हो बड़े प्लेयर्स पोजीशन बना रहे हैं। तो आइए हम मार्केट में आ जाते हैं, डेरिवेटिव मार्केट में आ जाते हैं और ये सारी चीजें एंजल में काफी आसानी से आपको मिल जाती हैं। तो अगर आपके पास एंजल में अभी भी अकाउंट नहीं है, ये फुल फ्लेज ब्रोकिंग सर्विस है, तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया हुआ है, डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए, उससे हमारी भी हेल्प होती है, हमारी कंपनी चलती है। जो भी आपका ब्रोकरेज आप ऑलरेडी कहीं ना कहीं ब्रोकरेज दे रहे हैं, जो भी दस बीस रुपए का ब्रोकरेज दे रहे हैं, उसमें से आपको रिटर्न नहीं आता, उस ब्रोकरेज में से कुछ परसेंटेज हमें आ जाता है, वही हमारा प्रॉफिट है, वही उसी से हमारी कंपनी चल रही है और हमें कुछ नहीं चाहिए होता है। सो ये मकसद है डीमैट अकाउंट ओपन करने का और हम आपके पोजीशन को एनालाइज करते रहते हैं और हमारा जो रिलेशनशिप मैनेजर है वो आपको हेल्प करता है। तो आइए आ जाते हैं, अब दो जगह से हम STOCKS देखेंगे, एक तो लॉन्ग बिल्डअप के यहाँ से देखेंगे, शॉर्ट कवरिंग से देखेंगे। तो पहले हम शॉर्ट कवरिंग से स्टार्ट करते हैं क्योंकि कम परसेंटेज भगा हुआ होता है और इसमें हमने हमें अपनी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग बेस्ट STOCKS मिल जाता है। सो पहला STOCKS क्या है इस कैटेगरी में हम यहाँ पे व्यू कर लेंगे। तो पहला STOCKS देखिए, आ, निकल के यहाँ शॉर्ट कवरिंग में हम आ गए और ये देखो कैनफिन देखते हैं कि क्या ये हमारी स्ट्रेटजी पे मैच होता है कि नहीं होता है। सो कैनफिन के STOCKS को हम यहाँ खोल लेते हैं, हम टाइप करते हैं कैनफिन और हम यहां करते हैं ओपन।
तो ये कैनफिन का STOCKS हो गया हमारे पास ओपन। अब हमारी स्ट्रेटजी क्या है, दो टाइम फ्रेम में हम चेक करेंगे, फोर आवर्स और डे के टाइम फ्रेम में। सो कैनफिन को हम चार घंटे के चार्ट पे हम देखते हैं, तो चार घंटे के चार्ट पे हमारी स्ट्रेटजी क्या है। सो ट्वेंटी का ये मूविंग एवरेज रेट का देख रहे हैं, वो ऊपर होना चाहिए जो कि है, फिफ्टी का मूविंग एवरेज उसके नीचे, यानी पहला कंडीशन मैच। दूसरा ट्वेंटी से एटी की तरफ जाता हुआ स्टॉक सही, दूसरा कंडीशन भी मैच। और तीसरा फिफ्टी के ऊपर आर एस आई जो कि फिफ्टी सिक्स है और हमारे पास ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स, फोर्टी फोर से फोर्टी परसेंट का मोमेंटम बाकी है, तो तीसरा कंडीशन मैच। हम देखते हैं क्या ये डे के बेसिस पे भी मैच है कि नहीं है। अगर ये होता है तो ये हमारे लिए अच्छा स्टॉक बन जाता है। अब डे के बेसिस पे देखो, आज एक ग्रीन कैंडल बना है कि नाचे का, यानी पॉजिटिवनेस आई है, एक हैमर बना हुआ है और हैमर के बाद एक ग्रीन कैंडल, तो दिस इज गुड साइन। और दूसरा हम देखते हैं ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर फिफ्टी नीचे, तो पहला कंडीशन मैच हो जाता है डे बेसिस पे। स्टॉकिस्टिक आरएसआई आके थर्टी फोर से नीचे सेप ले रहा है, तो यानी दूसरा कंडीशन भी हमारा मैच है, थर्टी फोर है तो ऑलरेडी सेवेंटी परसेंट का मोमेंटम बाकी है, दूसरा कंडीशन मैच। और तीसरा फिफ्टी से ऊपर आरएसआई फिफ्टी सिक्स है, तो यानी तीसरा कंडीशन हमारा मैच। तो ये हमारे लिए आइडियल कैंडिडेट बन जाता है कैनफिन होम, जहां पे हम पोजीशन बना सकते हैं। अब पोजीशन बनाना किस टाइम फ्रेम में है, वो है थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में। तो थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में क्या पोजीशन होगा, सो, आपको इंतजार करना है थर्टी मिनट्स या पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, दो टाइम फ्रेम आप लगा लीजिएगा। तो पहला हम लगा लेते हैं, चलो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में। तो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में आप देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर है, this is good, fifty moving average नीचे है, ये भी अच्छा है। स्टॉकिस्टिक सही नीचे है थ्री पॉइंट एट टू है, और इसको नीचे से ऊपर की तरफ जाते जाने देना, जैसे ये ट्वेंटी क्रॉस करता है हम एक पोजीशन बनाएंगे, वो होगा फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी के साथ, ठीक है। और आरएसआई ऑलरेडी सिक्सटी फाइव है, तो हो सकता है ये थोड़ा सा नीचे आए कल और नीचे की तरफ ऊपर जाए और ये ट्वेंटी को क्रॉस करे, तो हम एक पोजीशन यहाँ बना लेंगे आ, अगर लगभग आठ सौ चौदह या आठ सौ तेरह के करीब में, तो फिफ्टी परसेंट से हम एक पोजीशन यहाँ बना सकते हैं। दूसरा पोजीशन अगर हमको बनाना होगा तो हम थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे और हम इंतजार करेंगे कि हो सकता है ये आठ सौ दस भी आ जाए, और इंतजार करना है कि स्टॉक सही नीचे आने दो, और जैसे ये ट्वेंटी से ऊपर की तरफ है इस तरीके से जाता है, और हो सकता है आरएसआई नीचे आए और, और यहाँ से इस तरीके से मूवमेंट बना ले, तब हमको एक पोजीशन बनाना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ देखो ये कंसोलिडेट हो रहा है, तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे डिसीजन लेना है ताकि हम बॉटम पकड़ सकें। हालांकि कोई बॉटम नहीं पकड़ता, लेकिन हमारा कोशिश यही होगा कि जितना नीचे हम पोजीशन बना सकें। सो, इस हिसाब से आपको एंट्री लेनी है और चार घंटे डे के बेसिस पे हमारा स्ट्रैटेजी मैच हो रहा है। तो आइए अगर हम टारगेट की स्टॉप लॉस की बात कर लें, स्टॉप लॉस क्या होगा इसका, तो स्टॉप लॉस जैसा हमने आपको बताया ये तीन कैंडल है, इसमें से जो लो होगा उसका स्टॉप लॉस होगा। तो आप यहाँ देखो ये लो वाला प्रोफाइल देखो, अगर हम पहले कैंडल पे लेके जाते हैं तो 795, दूसरा वाले पे जाते हैं 776 और तीसरे वाले पे जाते हैं तो 774। तो सबसे लो कौन सा है, 774। तो 774 का हमारा यहाँ स्टॉप लॉस होगा। सो हम यहाँ डिसाइड करते हैं कि चलो भैया हम यहाँ लेंगे कैनफिन होम। कैनफिन होम हमारा व्यू क्या है, डे का व्यू है। हमारा पहला स्टॉप लॉस क्या होगा, 774। हम एंट्री कितने पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लगभग 810 या 12 के करीब में हम एंट्री एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो हमारा एक शेयर पे रिस्क कितना आया, लगभग अड़तीस रुपए का रिस्क आया। तो आपका अगर आपका मैक्सिमम लॉस, अगर आपका पोर्टफोलियो 1 लाख का है तो 1000 से 1500 का होना चाहिए। तो आपके पास क्वांटिटी कितनी होगी, तो लगभग अगर 30 क्वांटिटी आपके पास हो तो यहाँ मैक्सिमम लॉस ग्यारह सौ चालीस रुपए का होगा। तो अगर आपके पास पोर्टफोलियो 1 से 1.5 लाख का है तो आपको एक स्टॉक पे इतना रिस्क तो बनता है ग्यारह सौ चालीस रुपए का। 850 टच करता है तो 1140 का प्रॉफिट है। अगर 888 टच करता है तो आपका 2280 रुपए का प्रॉफिट है। तो आपका मैक्सिमम लॉस तो डिसाइड हो गया कि भैया ग्यारह सौ चालीस रुपए से ज्यादा मैं नहीं खोऊँगा, ये मेरा मैक्सिमम लॉस हो गया। तो आप बेधड़क पोजीशन बना सकते हो। अगर वहीं पे जैसे हमारा, आ, आपका 5 लाख का कैपिटल है, सो लगभग तीन, ढाई से तीन हजार का आप लॉस ले सकते हो। तो हमारा 6000 का है तो उस हिसाब से हम यहाँ पे लॉस डिसाइड करेंगे। सो लगभग हमारे पास क्वांटिटी होनी चाहिए, अगर हम 150 यहाँ टाइप करें तो हमारे पास 5700 का हमारा मैक्सिमम लॉस होगा। अगर आपके पास 5 लाख का कैपिटल है तो आपके पास 75 क्वांटिटी होनी चाहिए, तो 75 क्वांटिटी होगा तो आपका मैक्सिमम लॉस 2850 का होगा, जो कि 3000 के अंडर में है। सो इतना आप लेके चलो, जैसे ही 850 होता है तो 2850 का आपका प्रॉफिट होगा, 88 टच होता है तो 5700 का आपका प्रॉफिट होगा। सो हमारा 6000 के अंडर में है तो हम 150 क्वांटिटी लेके चलते हैं, जहां पे हमारा इन्वेस्टमेंट होगा एक लाख इक्कीस हजार रुपए का। तो ये हो गया कैनफिन होम। इस हिसाब से आपको अपना रिस्क मैनेज करना है। तो मैं बार-बार कहता हूं कि रिस्क मैनेज कीजिए, that is very very important. तभी आप मार्केट में टिक पाएंगे, तभी आपके पास करेज आएगा पोजीशन बनाने के लिए। तो अब आइए दूसरा स्टॉक देखते हैं। सो दूसरा स्टॉक देखने से पहले ये देखते हैं कि इसका टारगेट क्या होगा। टारगेट तो हमने बात किया ही नहीं, सो टारगेट देखते हैं। सो टारगेट देखो आप, पहला टारगेट तो मुझे ये दिख रहा है 856 का। सो पहला टारगेट अगर 856 जाता है तो आप यहां देखो 850, तो ऑलमोस्ट हमारा 5700 का प्रॉफिट मुझको 102 दिन में तो दिख रहा है, नो डाउट। सो 850 जाएगा तो वन इस टू वन का रेशियो हमारा पक्का है, ठीक है। तो रिस्क एंड रिवॉर्ड हमारा अच्छा है। अब दूसरा टारगेट हमको जो दिख रहा है वो दिख रहा है, अगर इसको हम फॉलो करेंगे तो लगभग 890 या 900 के करीब में हमारा दूसरा टारगेट दिख रहा है। सो ये दो टारगेट हैं। तो आइए अब दूसरा स्टॉक्स देखते हैं। होम पे चले जाते हैं और ऐसे जगह पे जाते हैं जहां पे बड़े प्लेयर्स पोजीशन बना रहे हैं, वहां से हम स्टॉक्स उठाने की कोशिश करेंगे। सो दूसरा स्टॉक्स है वो सारे पीएसयू लवर्स के लिए जो जिनका भी स्टॉक्स माइनस में चल रहा था, लोअर सर्किट लग रहा था और आज एक अपर सर्किट लगाया। तो बहुत सारे लोगों के मन में होगा कि क्या पीएसयू STOCKS लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सो टू बी फ्रैंक, अभी मैं आईरेडा देख रहा था तो आईरेडा का चार्ट बिल्कुल हमारे स्ट्रैटेजी पे मैच कर रहा है। सो, uh, हमें मुझे लगता है यहाँ पे एक छोटी क्वांटिटी के साथ फिर से पोजीशन बनाना चाहिए और आईरेडा में ऑलरेडी हमने 80% का रिटर्न बनाया हुआ है। सो, देखते हैं फोर आवर्स के टाइम फ्रेम में ये किस तरीके से मैच कर रहा है। सो, आप यहाँ देखो फोर आवर्स के चार्ट में देखो 20 मूविंग एवरेज ऊपर 50 नीचे, तो पहला कंडीशन तो हमारा मैच हो गया। और दूसरा अगर यहाँ आप देखोगे स्टॉकिस्टिक आरएसआई 20 से 80 की तरफ, तो बिल्कुल है, दूसरा कंडीशन भी मैच। और तीसरा देखोगे 50 से ऊपर आरएसआई, तो ऑलरेडी 50 से ऊपर है, तो तीसरा कंडीशन मैच। सो ये हो गया आईरेडा का वन फोर डे फोर आवर का चार्ट। अब डे बेसिस पे हम चार्ट अगर देखते हैं तो डे बेसिस पे आ जाओ। सो डे बेसिस पे देखो कितना अच्छा फॉर्मेशन बना हुआ है, 20 मूविंग एवरेज ऊपर जस्ट इसका सपोर्ट लिया, एक हैमर बना हुआ है, 50 मूविंग एवरेज उसके नीचे, तो पहला कंडीशन हुआ मैच। दूसरा यहाँ पे जस्ट ऊपर पोजीशन बना हुआ है स्टॉक से 6, यानी हमारे पास 90% का मोमेंटम बाकी है और यहाँ स्टॉक से 50 से ऊपर है यानी 60 है, तो यहाँ पे तीसरा कंडीशन भी होता है मैच। तो हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं बिल्कुल। आप इसमें आज तो अपर सर्किट लगा हुआ है, सो कल ये STOCKS मिले या ना मिले तो आप एक काम कर सकते हैं, आप अभी से आफ्टर मार्केट ऑर्डर लगा के रख दो। वन सेवेंटी सेवन है, सो 180, 82 या 83 के अराउंड आप लगा के रख दो। अगर कल आपको STOCKS मिल गया तो यू आर लकी इनफ। तो यहाँ पे आप देखो एक चीज यहाँ पे गौर करने वाली है। सो वीकली आप देखोगे ना तो वीकली यहाँ पे एक सपोर्ट है 1558 का, जो ऑलरेडी एक हैमर लगा हुआ है। सो थोड़ा सा क्वांटिटी आपको अपना मैक्सिमम लॉस डिसाइड करके चलना है, क्योंकि जितने भी ये पीएसयू STOCKS हैं आप वीकली देखो, वीकली अभी स्ट्रैटेजी भी थोड़ा सा नीचे आ रहा है, देखो बीएचईएल भी नीचे आ रहा है। सो इस हिसाब से आपको मैनेज करके चलना है। तो एक थोड़ा सा छोटा सा रिस्क लेके चलो, अपना मैक्सिमम लॉस डिसाइड करो, क्योंकि आई आई रेडी is IREDA is good. अब इनका अपर सर्किट लग रहा है तो तीन चार दिन तो अपर सर्किट लगेगा, हो सकता है 198 के करीब में जाए, तो हमें एक प्रॉफिट बुक करके निकल लेना है। तो हमारा यहाँ टारगेट क्या होगा, पहला टारगेट हो जाता है हमारा 195 का, और दूसरा टारगेट अगर जाएगा तो मुझे लगता है इस ये इस वाला हाई को तो टच करेगा ये 215 और उसके बाद 248 के अराउंड जाएगा। ठीक है, टू दो सौ उन्नीस और उसके बाद 243, ये दो, दो तीन टारगेट है। तो आपको अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है। तो स्टॉप लॉस अगर इसमें हम लगाएंगे तो क्या लगाएंगे, सो स्टॉप लॉस देख लेते हैं। ये पिछले तीन कैंडल का जो लो होगा, यानी ये वाला स्टॉप लॉस लगाएंगे हम। तो हमारा स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, स्टॉप लॉस हो जाएगा 154। सो अगर हम कल बाई करते हैं, आ, 177 चल रहा है, तो 178 या 180 के अराउंड हम बाई करते हैं। यहाँ पे आ गया, मान लीजिए हमने आईरेडा लिया, I R E D A, जहां पे हमारा व्यू होगा डे का।
और हमारा स्टॉप लॉस होगा 158 के अराउंड। अगर हम देखें हमारा लो कितना है 154 है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं एक दो रुपए नीचे 152 के अराउंड, 152, यहाँ 152। और कल का जो एंट्री बनेगा लगभग अपर सर्किट चल रहा है तो 180 के करीब में मैं एंट्री एक्सपेक्ट कर रहा हूं। तो एक शेयर पे अट्ठाईस रुपए का रिस्क है। तो अगर आपका पोर्टफोलियो है 100 stocks आप लेते हैं तो आपके पास रिस्क कितना हो जाएगा, अट्ठाईस सौ रुपए का रिस्क हो जाएगा। तो क्वांटिटी कितनी लगेगी, यानी अठारह हजार रुपए आपको लेना है, 10 से 15% का रिस्क है इसमें, ठीक है। सो उस हिसाब से आपको पोजीशन बनाना है और जैसे ही अपर सर्किट लगता जाए अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइए। सो उस हिसाब से हमको पोजीशन बनाना है। तो ये हमारा अट्ठाईस रुपए का एक stocks पे है रिस्क एंड रिवॉर्ड। हमारा जो मैक्सिमम रिस्क है 6000 का है, तो उस हिसाब से हमारा यहाँ पोजीशन होगा। तो लगभग हमारे पास कितनी क्वांटिटी होनी चाहिए, 200 के करीब में क्वांटिटी होनी चाहिए, जहां पे हमारा छप्पन सौ रुपए का मैक्सिमम लॉस होगा। दो सौ आठ रुपया टच करता है तो हमें छप्पन सौ रुपए का प्रॉफिट होगा, दो सौ छत्तीस रुपया टच करता है तो ग्यारह हजार दो सौ रुपए का प्रॉफिट होगा। तो देखते हैं इसमें हम 100% या 80% प्रॉफिट बुक कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। हमने रिस्क रिवॉर्ड काफी अच्छा लिया हुआ है, तो देखते हैं ये हमारी स्ट्रैटेजी पे मैच होता है कि नहीं होता है। मैं एक और stocks आपको देना चाहूंगा, वो एक लॉन्ग टर्म के लिए होगा, उसमें भी हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। वो है आ, इसी का आईजीएल, पीएसयू stocks का ही है, इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड। हालांकि इसमें हमने दो तीन बार प्रॉफिट भी बुक कर चुके हैं। तो आप देखो हमने इसमें एक दो स्विंग पकड़ ले लिया है, हम यहाँ भी खरीद चुके हैं और यहाँ भी बेच चुके हैं, यहाँ भी खरीद चुके हैं, यहाँ भी बेच चुके हैं। अब मौका आ रहा है फिर से यहाँ, और एक दूसरा हाई लगेगा ये 472 का, तो हमें 472 बेच पे यहाँ बेचना है। सो इसमें हम पोजीशन बना सकते हैं। 4 आवर के चार्ट पे अगर हम देखें तो 4 आवर के चार्ट पे आप देखो कितना सही मैच हो रहा है। 20 मूविंग एवरेज ऊपर 50 नीचे, तो पहला कंडीशन तो हो गया मैच। दूसरा 20 से 80 की तरफ जाता है स्टॉक से, दूसरा कंडीशन भी मैच, और तीसरा 50 से ऊपर आ रहा सही, यानी तीसरा कंडीशन भी हो गया मैच। तो एक टाइम फ्रेम में मैच हो गया। दूसरे टाइम फ्रेम में देखते हैं डे के टाइम फ्रेम में मैच होता है कि नहीं होता है। तो डे के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो यहाँ देखो 20 मूविंग एवरेज ऊपर 50 नीचे, तो पहला कंडीशन मैच, 20 से 80 जाता हुआ स्टॉक से सही, दूसरा कंडीशन मैच, और तीसरा 50 से ऊपर आ रहा सही, तो तीसरा कंडीशन भी होता है मैच। तो ये हमारे लिए आइडियल बन जाता है और हम एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं 472 का। हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, इस तीन कैंडल का लो। तो क्या है तीन कैंडल का लो, 422 के करीब में है, तो हम 420 का भी एक लो लेके चल सकते हैं आईजीएल में कि ये दो रुपए नीचे, यानी 420 हम लेके चल सकते हैं। आपको पोजीशन बनानी है 30 मिनट्स या 15 मिनट का टाइम फ्रेम में। तो देखो 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में ये नीचे आ रहा है, तो नीचे आने देना, और जैसे ये नीचे मुड़ के ऊपर जाता है और आरएसआई हो सकता है यहीं से बेंड हो जाए, तो लगभग चौदह सौ इकतालीस फोर्टी वन के करीब में या फिर 1438 के करीब में हम एक पोजीशन बनाएंगे।
हाफ आवर के टाइम फ्रेम में। खुलते ही मार्केट घुसना नहीं है आपको, हालांकि ये देखो नीचे है तो हो सकता है यहाँ पे कुछ मत दिन कॉन्सेंट्रेट करें, मार्केट तुरंत ओपन हो, चार सौ इक्यावन जाए, इंतजार करना है, मार्केट को आराम से जाने देना। उसके बाद फिर हो सकता है 439 पे भी आ जाए, तो 439 पे आए तो कुछ क्वांटिटी हम बाई कर लेंगे। इस हिसाब से हमको पोजीशन बनाना है कल इसमें आईजीएल में। तो ये तीन stocks हैं जो हमने आपको दिए, कैनफिन, आईरेडा और आईजीएल। तो आईजीएल की हम बात करें, इसका व्यू भी हमारा डे का है। हमारा इसमें स्टॉप लॉस हम डिसाइड कर रहे हैं 420 का, मार्केट में हम घुसने का डिसाइड कर रहे हैं 441 का। हमारा एक शेयर पे रिस्क कितना आ गया, इक्कीस रुपए का रिस्क हो गया। तो हमारे पास, अगर आपके पास एक लाख या डेढ़ लाख है तो आपके पास आप इसमें 100 शेयर्स लो, जिसकी मैक्सिमम लॉस आपका इक्कीस सौ रुपए का होगा। मैक्सिमम आप डिसाइड कर दिए इक्कीस रुपए, फोर पॉइंट एट परसेंट का लॉस है। 462 जाता है तो आपको इक्कीस सौ रुपए का प्रॉफिट है, 483 जाता है तो चार हजार दो सौ रुपए का प्रॉफिट है। हमारा 6000 का रिस्क है, तो हम हमारे पास यहाँ पे लगभग 380, 280 क्वांटिटी होनी चाहिए, जहां पे हमारा 5880 का मैक्सिमम लॉस होगा। तो हम इसमें कल पोजीशन बनाएंगे। तो ये तीन stocks हैं जिसमें आपको कल निगाहें रखनी है और पोजीशन बनाना है, जहां मौका मिले वहां आपको पोजीशन बनाना है। सो होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, काफी कुछ सीखने को मिला होगा। सो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं आपसे इजाजत। So keep learning and keep earning with Saturn Capital.